हेलो फ्रेंड्स, मैं अमित मालविया एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल के एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों, काफ़ी सारे लोगों के कमेंट्स मेरे पास ये आते हैं कि सर आधार एनपीसीआई के साथ में लिंक कैसे करें और आधार एनपीसीआई को अगर आप लिंक करते हैं तो इससे आपको जो है क्या बेनिफिट मिलने वाला है। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को डिटेल से बताने वाला हूँ कि आधार एनपीसीआई को लिंक करने से आपको क्या बेनिफिट मिलने वाला है और आप जो है घर बैठे ऑनलाइन तरीके से किन किन बैंक का आधार NPCI लिंक कर सकते हैं, उसका completely step by step process बताने वाला हूं। अब काफी सारे लोग जो है वीडियो को कंप्लीटली वॉच नहीं करते हैं और जिस बैंक का मैंने वीडियो में बताया है उसी बैंक का कमेंट सेक्शन में पूछते हैं। तो मैं आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आप जो है वीडियो को पूरा पूरा देखिए। आप ऊपर की तरफ देख रहे हैं मैंने सारी बैंकें भी खोल के रखी है, ठीक है ना। तो मैं आपको सभी बैंकों का स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं कि किस तरह से आपको जो है आधार एनपीसीआई को अपने अकाउंट के साथ में लिंक करना है और इसका क्या बेनिफिट आपको मिलने वाला है। तो वीडियो में बने रहिए एंड तक और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजिए। हमारे चैनल पर आपको इसी तरह का डिजिटल इंडिया से रिलेटेड कंटेंट मिलता रहता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं कि आधार एनपीसीआई को लिंक करने से आपको क्या बेनिफिट मिलेगा, ठीक है ना। तो दोस्तों, एक्चुअल में होता क्या है कि गवर्नमेंट के द्वारा जितना भी सारा फंड जो है ट्रांसफर किया जाता है हितग्राही के अकाउंट में, उसकी जो लिस्ट है वो एनपीसीआई को दे देती है और अमाउंट जो है एनपीसीआई को दे दिया जाता है। अब एनपीसीआई क्या करता है, उस अकाउंट को आपके अकाउंट में सेटल कर देता है आपके आधार कार्ड के द्वारा। लेकिन अगर आप जो है अपने आधार कार्ड की डिटेल को एनपीसीआई के साथ में शेयर नहीं करेंगे तो उस कंडीशन में आपके अकाउंट में जो है पैसा नहीं आएगा, क्योंकि गवर्नमेंट की जो लिस्ट होती है वो एनपीसीआई के पास जाती है। एनपीसीआई वहां पर आपका नाम मैच करता है। अगर आपका नाम, आपका आधार कार्ड वहां पर मैच नहीं होता है तो फिर एनपीसीआई वो पेमेंट को नहीं डालता है, ठीक है ना। तो अगर आप जो है अपने आधार कार्ड को जो है एनपीसीआई के साथ में लिंक कर देते हैं तो फिर एनपीसीआई के पास में जो है आपका डाटा चला जाता है और जब भी गवर्नमेंट किसी तरह का फंड आधार के द्वारा भेजती है तो एनपीसीआई जो है आपके आधार को वेरीफाई करके उस फंड को ट्रांसफर कर देती है और फिर आपका जो फंड है आधार नंबर से भेजा जाता है और जिस किसी भी आधार से आपका bank account link होता है उस बैंक में आपका जो फंड है उसको ट्रांसफर कर दिया जाता है। तो दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अगर आप जो है अपने आधार को एनपीसीआई के साथ में लिंक करते हैं तो इसके आपको क्या-क्या बेनिफिट मिलने वाले हैं। तो यहाँ पर आप जो है किसी भी तरह का ट्रांसफर जो कि डीबीटी के माध्यम से आता है, ठीक है ना, जैसे कि एलपीजी का जो सब्सिडी है आपके बैंक अकाउंट में आप ले सकते हैं। इसके अलावा जितने भी सारी गवर्नमेंट की सब्सिडी वाली स्कीम्स होती है, ठीक है ना, जितने भी सारे जो समाज सुधारक कार्यक्रम होते हैं उनके अंतर्गत जो है गवर्नमेंट पैसा भेजती है, ठीक है ना, या तो किसी भी तरह का पेंशन हो, स्कॉलरशिप हो, मनरेगा का पैसा हो, ये सभी का सभी फंड तभी आप रिसीव कर सकते हैं जब आपका जो आधार कार्ड है एनपीसीआई के साथ में लिंक होगा और आपके बैंक अकाउंट के साथ में लिंक होगा, ठीक है ना। तो ये सारे फंड आपको जो है मिल सकते हैं। और सबसे बड़ी चीज कि यहां पर आप जो है अपने भीम यूपीआई में आधार पे सिस्टम को इनेबल कर सकते हैं। मतलब आपको जो है कोई भी बंदा आधार कार्ड के नंबर से पे कर सकता है। जैसे कि आपको फोन नंबर से पे करता है तो आपके मोबाइल पे पेमेंट आ जाता है, उसी तरह से आधार से भी पे करेगा तो आपके बैंक अकाउंट में पेमेंट सेटल कर दिया जाता है। ये बेनिफिट होता है। उसके बाद हम बात करते हैं Aadhaar based payment into biometric micro ATM. आप जो है कहीं से भी अपना माइक्रो एटीएम के माध्यम से आधार कार्ड से अपना पेमेंट विड्रॉल कर सकते हैं, ठीक है ना।
यूपीआई पेमेंट थ्रू आधार, आप जो है यूपीआई पेमेंट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि आप जो है आधार कार्ड के माध्यम से अपना यूपीआई पिन जनरेट कर सकते हैं। वो आप तभी कर सकते हैं जब आप अपने आधार कार्ड को एनपीसीआई के साथ में और बैंक अकाउंट के साथ में लिंक कर देते हैं, ठीक है ना। तो ये सारे बेनिफिट आपको मिलते हैं। अब बात करते हैं कि आप जो है आधार कार्ड को एनपीसीआई के साथ में लिंक कैसे करेंगे। तो उसके लिए मैं यहाँ पर जो है कुछ बैंक आपको बताने वाला हूँ। लिंक मैंने सारे के सारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है, बैंक का नाम लिखकर, ठीक है ना। तो आपको ज्यादा खोजने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन प्रोसेस को थोड़ा समझ लीजिए। सबसे पहले हम जो है इंडियन बैंक की बात करेंगे। तो जितने भी सारे इंडियन बैंक के कस्टमर है वो जो है इस वाले लिंक पर आ जाएंगे। नीचे आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक को ओपन कर लीजिएगा। ऊपर बैंक का नाम लिखा है, नीचे लिंक आपको मिल जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले आपका जो अकाउंट नंबर है वो डाल देना है, ठीक है ना। इस वाले कैप्चा को आपको यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद आपको टर्म को एग्री करना है और सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। तो आपका जो अकाउंट के साथ में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर एक ओटीपी जाएगा, ठीक है ना। वो ओटीपी आपको डाल देना है। उसके बाद आपको अपना आधार नंबर डालकर वेरीफाई करना है। फिर आपका आधार से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा। आपका मतलब बैंक अकाउंट भी मोबाइल से लिंक होना चाहिए और आधार कार्ड भी मोबाइल से लिंक होना चाहिए, ठीक है ना, क्योंकि दोनों पर यहाँ पर जो है ओटीपी भेजा जाता है। जब आप जो है दोनों ओटीपी डालकर यहाँ पर सबमिट कर देते हैं तो यहाँ पर आपका जो है आधार एनपीसीआई के साथ में और बैंक अकाउंट के साथ में लिंक कर दिया जाता है, ठीक है ना। इसमें जो है 24 से 48 घंटे का समय लग सकता है, तो आपको घबराना नहीं है, ठीक है ना। उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पर ओवरसीज बैंक की। ओवरसीज बैंक की अगर बात करें इंडियन ओवरसीज की, तो आपको जो इस वाली वेबसाइट पर आ जाना है। यहीं पर आपको जो है नीचे की तरफ ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा आधार सीडिंग ऑथेंटिकेशन, ठीक है ना। तो आपको यहाँ पर जो है आधार सीडिंग ऑथेंटिकेशन पहले ही वाले ऑप्शन पे आपको जो है क्लिक कर देना है, ठीक है ना। जैसे ही आप यहाँ पर अपने कर्सर को लेकर आएंगे तो आपके सामने ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे। तो आप यहाँ पर इस तरह से क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इंडियन ओवरसीज का जो आधार लिंकिंग का पेज है ओपन हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर आपको जो है अपना अकाउंट नंबर डाल देना है। यहाँ पर आपको इन बॉक्सेस में अपना आधार नंबर फिल कर देना है। रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर डाल देना है, जो कि आधार कार्ड के साथ में आपके बैंक अकाउंट के साथ में रजिस्टर्ड होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर आपको जो एक ऑप्शन आता है कि आप जो है एनपीसीआई डीबीटी को लिंक करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर यस वाले बटन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है सिलेक्ट कर लेना है। पहले से अगर आपका किसी बैंक में जो है एनपीसीआई लिंक है तो आप अपना बैंक सिलेक्ट कर लेंगे, और अगर आपका नहीं है तो आप इसको नहीं सिलेक्ट करेंगे, ठीक है ना। उसके बाद टर्म को एग्री करेंगे, इस वाले कैप्चा को यहाँ पर फिल करेंगे एंड नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही आप नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो एक ओटीपी आपके मोबाइल पर भेजा जाएगा। वो ओटीपी आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है एंड सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट कर देते हैं तो चौबीस से अड़तालीस घंटे में आपका आधार एनपीसीआई लिंक कर दिया जाएगा और आपका जो है डीबीटी भी यहाँ पर इनेबल कर दिया जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद हम बात करते हैं यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के अगर आप कस्टमर है तो इस तरह से आपको जो है अपना आधार लिंक करना होगा अपने अकाउंट के साथ में और एनपीसीआई के साथ में। तो यहाँ पर आपको जो है अपने पंद्रह डिजिट अकाउंट नंबर इंटर कर देना है। तीन तीन डिजिट यहाँ पर आपको फिल करना है पांच बार, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर आपको री इंटर करना है दोबारा से अकाउंट नंबर को। यहाँ पर आपको आपका अकाउंट पे क्या नाम है, नाम लिख देना है।
उसके बाद सेम आपको यहाँ पर आधार की इन्फॉर्मेशन देनी है, ठीक है ना। यहाँ पर आपको जो है आधार नंबर इंटर कर देना है इन बॉक्सेस में, यहाँ पर आपको आधार नंबर को री इंटर कर देना है, ठीक है ना। यहाँ पर नेम एज पर आधार। अब यहाँ पर एक समझने वाली बात है कि आपके आधार कार्ड में और बैंक अकाउंट में नाम सेम होना चाहिए, ठीक है ना। तो ये ईजी होता है, नहीं तो फिर क्या है कि आपको जो है कई बार आपका NPCI DBT status जो है फेल कर दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप जो है अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, ईमेल आईडी आप यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे एंड यहाँ पर आप सबमिट कर देंगे। जैसे ही आप सबमिट करते हैं आपके मोबाइल पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, फाइनल ओटीपी आपको यहाँ पर फिल कर देना है, जैसे कि यहाँ पर बताया गया है, ठीक है ना। ओटीपी डालने के बाद आपको जो है फाइनल सबमिट कर देना है। तो जैसे ही आप फाइनल सबमिट करते हैं तो सेम यहाँ पर 24 से 48 घंटे में आपका आधार एनपीसीआई इनेबल कर दिया जाएगा, अगर आपकी सारी इन्फॉर्मेशन सही है तो। उसी तरह से आपको जो है पंजाब नेशनल बैंक के जितने भी सारे कस्टमर है उनको जो है पंजाब नेशनल की वेबसाइट पर चले जाना है। इस तरह का इंटरफेस पेज आपको दिखाई देगा। यहीं पर आपको जो है ऑप्शन मिलता है ओटीपी आधारित आधार सीडिंग के लिए, यहाँ पर क्लिक करें, ठीक है ना, कि आप जो है ओटीपी से आधार लिंक करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करें। आपके सामने जो है इस तरह का इंटरफेस पेज आ जाएगा, जैसे कि आप देख रहे हैं आधार रिक्वेस्ट। यहाँ पर आपको जो अपना अकाउंट नंबर प्रोवाइड करना है, इस वाले कैप्चा को यहाँ पर फिल करना है एंड कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको नीचे स्टेप भी बताई गई है, अगर आपको किसी तरह का कोई कंफ्यूजन हो तो। तो आपका जो भी अकाउंट के साथ में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, ओटीपी आपको यहाँ पर फिल कर देना है। ओटीपी फिल करने के बाद आपको जो अपना आधार नंबर प्रोवाइड करना है, फिर आधार नंबर से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, तो वो ओटीपी आपको यहाँ पर फिल कर देना है, ठीक है ना। उसके बाद आपको जो है यहाँ पर फाइनल सबमिट कर देना है। तो जैसे ही आप फाइनल सबमिट कर देते हैं तो, तो यहाँ पर आपका जो प्रोसेस है सक्सेसफुल हो जाता है और फिर चौबीस से अड़तालीस घंटे में आपका आधार एनपीसीआई आपके बैंक अकाउंट के साथ में लिंक कर दिया जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों केनरा बैंक की। केनरा बैंक के बहुत सारे कस्टमर हैं, काफ़ी सारे लोगों ने मुझसे पूछा है कि सर केनरा बैंक का आधार लिंकिंग किस तरह से इनेबल होगा। तो इसके लिए दोस्तों केनरा बैंक का आपको जो है नेट बैंकिंग ऑन कर लेना है। वहां पर आपको जो है सर्विसेज वाले ऑप्शन में जाना है। सर्विसेज वाले ऑप्शन में जाने के बाद आपको जो है आधार सीडिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, तो वहां से क्लिक करके आप अपने आधार कार्ड को एनपीसीआई के साथ में लिंक कर सकते हैं। केनरा बैंक में ये फैसिलिटी जो है नेट बैंकिंग में ही प्रोवाइड है, ठीक है ना, इसलिए मैं आपको यहाँ पर डिटेल से नहीं बता सकता। जिन भी लोगों का केनरा बैंक में अकाउंट है वो अपना नेट बैंकिंग ऑन करेंगे और वहां से आप जो है प्रोसेस को कर लेंगे। अब दोस्तों अब बात करते हैं बैंक ऑफ बड़ौदा की। तो बैंक ऑफ बड़ौदा में जो है ये फैसिलिटी जो है काफ़ी समय तक ऑनलाइन थी, लेकिन अभी अगर हम बात करें बैंक ऑफ बड़ौदा की तो बैंक ऑफ बड़ौदा की जो फैसिलिटी है इसको ऑफलाइन कर दिया गया है, ठीक है ना। मतलब अगर आप बैंक ऑफ बड़ौदा के कस्टमर है तो आपको जो है बैंक ऑफ बड़ौदा की नज़दीकी शाखा में जाना होगा, वहां पर आपको जो है आधार सीडिंग का फॉर्म लेना होगा, उसको फिलअप करना होगा और वहां पर आपको अपना आधार कार्ड का फोटो भी देना होगा, ठीक है ना। जैसे कि आप देख रहे हैं मूल प्रति के साथ में आपको जाना होगा और फिर वहां से आपका जो है आधार सीडिंग का जो काम है उसको किया जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों इंडिया की मोस्ट पॉपुलर जो प्राइवेट बैंक है एचडीएफसी। काफी सारे लोगों के कमेंट्स है कि सर एचडीएफसी को किस तरह से हम लिंक करेंगे, तो भैया एचडीएफसी में भी अभी जो है आपको ऑनलाइन का फैसिलिटी नहीं दिया जा रहा है। एचडीएफसी बैंक के अगर आप कस्टमर है तो आपको जो है ऑफलाइन जाना होगा। इंडिया की सबसे बड़ी जो बैंक है अगर हम गवर्नमेंट सेक्टर में बात करें तो वो है एसबीआई। एसबीआई को लेकर भी काफी सारे लोगों के कमेंट्स आते हैं कि एसबीआई का जो है आधार NPCI Link किस तरह से होगा। तो दोस्तों अगर आपका बैंक अकाउंट एसबीआई में है तो आपको जो है आधार कार्ड से लिंक कराना है। अगर आपको जो है अपना डीबीटी इनेबल कराना है तो आपको जो है एसबीआई ब्रांच जाना होगा। ब्रांच जाकर आपको पहले दिन तो जो है फॉर्म दिया जाएगा, फिर आपको जो है सेकंड डे का टाइम दिया जाएगा। सेकंड डे फिर आपको जो है आधार के प्रति जो केवाईसी फॉर्म आपको दिया गया है उसको फिलअप करके आपको ले जाना होगा। जितने भी सारे आपको डॉक्यूमेंट केवाईसी फॉर्म में वो सारे डॉक्यूमेंट भी ले जाने होंगे। वहां पर आपको जो है टोकन लेना होगा, टोकन के बाद आपको लाइन लगनी होगी, उसके बाद आपका जो है आधार एनपीसीआई के साथ में लिंक का प्रोसेस किया जाएगा। तो एसबीआई में भी फिलहाल अभी कोई ऑनलाइन फैसिलिटी नहीं है। एसबीआई में भी आपको जो है ऑफलाइन बैंक ब्रांच विजिट करना होगा, उसके बाद ही आपका जो है आधार NPCI Link किया जाएगा। तो दोस्तों ये तो सारी बैंकें हैं जो कि मैंने आप लोगों को बताई कि किस तरह से आप जो है आधार एनपीसीआई में अलग अलग बैंकों को जो है लिंक कर सकते हैं। बाकी अगर आपकी कौन सी बैंक है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइए, तो मैं आपको जो है उस पर्टिकुलर बैंक पर भी वीडियो प्रोवाइड कराने की कोशिश करूंगा। उसमें ऑफलाइन फैसिलिटी है, ऑनलाइन फैसिलिटी है, जो भी है उसके बारे में मैं आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करूंगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में ये था आधार एनपीसीआई के बारे में completely detail information. I hope कि वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।